9 घंटे में बना दिया एक पूरा रेलवे स्टेशन तोड़े सुपर फास्ट में न्यूफेक्चरिंग के सारे रिकॉर्ड अब तक दुनिया में सबसे तेज चलने वाली ट्रेनों को लेकर ही जिक्र होता रहा है बता दे इस रेस में दुनिया के कई देश शामिल हैं मगर इनमें सबसे उपर चीन है जी हाँ चीन को विख्यात करने के लिए वहां की सुपर फास्ट ट्रेनों का एहम योगदान है इसके अलावा बचीन का नाम सुपर फास्ट में योफेक्चरिंग को लेकर भी जाना जाने लगा है जी हाँ जितना स्पीट से यहां ट्रेने चलती हैं ठीक उसी स्पीट से अब स्टेशन भी बनाय जा रहे हैं यकीन न हो तो पढ़ें ये खबर मीडिया रिपोर्ट के मुताबिक चीन के फुजियान प्रांप में एक ऐसा कारनामा हुआ है यहां इंजिनियर्ज ने महज 9 घंटे में एक रेलवे स्टेशन तयार किया है इसकी जरूरत तब पढ़ी जब तीन रेल रूट को जोड़ने की जरूरत महसूस हुई इस काम में 1500 वकर एक साथ जोटे थे हाला कि इस काम के लिए फ्री फ्लानिंग, डिजाइंग, टास्क फोर्स और काम पहले से बटा हुआ था इस बेजो और निर्मान कारिय के लिए हर वकर इंजिनियर और लेबा को कई तरह की काम करने थे जो साथ सटेप में सबको बता दिये गए थे सबसे खास बात ये कि यहाँ सिर्फ बिल्डिंग ही नहीं बल्कि यहाँ से निकले वाले रेल रूट की पैट्रिया समेच सिगनल और विडियो तारे घंटों में फिट कर दी गई चीन की इस सुपरफास्ट मेन्यूफेक्चरिंग से दुनिया स्टब्थ है ये निर्मान चीन के लोकल रेल नेटवर्क को मजबूत करने के लिए किया गया था यहाँ गे लॉंग रेलवे गेमरोई लॉंग रेलवर जहान लांग रेलवे को नए रेल रूट नेम लांग रेलवे से जोड़ने की जरूरत थी अब इस 246 किलोमीटर के इस नए रेल रूट पर 200 किलोमीटर घंटा की रफ्तार से लोकाल ट्रेने गुजरेगी